हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिटफाट होंगे और अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। मैं जो हेल्प कर पा रहा हूं और आगे करता रहूंगा। चैप्टर नंबर सिक्स पर पहुंच गए One shot video में हम लोग, तो पूरी चीज कवर करेंगे। जो ये जो वन शॉट है ना, अरविंद सर के वन शॉट, ये डिफरेंट है बाकी लोगों के वन शॉट से। कैसे डिफरेंट है उसकी चर्चा हम लोग करेंगे और पूरी चीज कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए, और इससे पहले के जो वन शॉट बने हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, क्लिक करके आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। आइए चालू करते हैं electromagnetic induction one shot video. और ये औरों से अलग है, औरों से अलग क्यों है देखिए, क्योंकि इसके अंदर मैं आपके सारे टॉपिक्स कवर कराऊंगा जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। दूसरा, जीरो टू हीरो सीरीज है, मतलब जिस बच्चे ने ज्यादा कुछ नहीं पढ़ा या कुछ भी नहीं पढ़ा है वो भी मेरे लेक्चर को, ये वन शॉट को देखता है तो उसको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, काफी कॉन्फिडेंस मिल जाएगा, काफी चीजें जान जाएगा। तीसरी बात, जैसे ही पढ़ाना मैं स्टार्ट करूंगा कोई फालतू टॉक्स नहीं मिलेंगी, प्योर टीचिंग मिलेगी सौ परसेंट, नो टाइम वेस्टेज, इसलिए कि आपका भला हो। आगे चले, वरना पंचायत तो पूरी की जा सकती है, लेकिन नहीं, आपकी भलाई सोचनी जरूरी है। आगे बात करते हैं, अगर जिस बच्चे को ये प्रेजेंटेशन चाहिए जो मैं पढ़ा रहा हूं तो वो Arvind Academy के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकता है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट ही है। और उसके बाद आप जो है ये प्रेजेंटेशन मैं देता रहूंगा और आपको मिलते रहेंगे। खैर, एक कदम और आगे, मेरा एक Arvind Academy app भी है बेटा, जहां पर मैं बच्चों की मदद करता रहता हूं। तो यहां पर कई तरह के कोर्सेज हैं आपके लिए, अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि उन कोर्सेज को लेके आप अपलिफ्ट हो सकते हैं, ज्यादा मार्क्स ला सकते हैं, बेहतर परफॉर्मेंस हो जाएगी आपकी, तो Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए और देखिए यहाँ पर नोट्स वगैरह भी फ्री में प्रोवाइड करते हैं हम लोग यहाँ पर, जैसे कि आपको चीजें आसान भाषा में उपलब्ध हों। तो आप देख लीजिएगा, अगर आपके लिए सूटेबल है तो आप यहाँ से कोर्सेज को भी ले सकते हैं। चलिए पढ़ाई पे आ जाते हैं और ये पढ़ाई की शुरुआत हो जाती है। पहला ही टॉपिक, क्योंकि ये Electromagnetic Induction चैप्टर है, तो पहली जड़ कहां से शुरू होती है? मैग्नेटिक फ्लक्स से। तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो कि मैग्नेटिक फील्ड से एसोसिएटेड रहता है, वो मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, जबकि मैग्नेटिक फ्लक्स एक स्केलर क्वांटिटी है। तो यहां कहीं लिखा भी होगा, नहीं लिखा तो मैं लिख देता हूं। ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स है इसको हम लोग फाई से दिखाते हैं, फाई बी लिख देते हैं, और कभी-कभी तो हम लोग फाई से ही दिखा देते हैं। क्या होता है ना कि फाई ई जब लिखते हैं तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फ्लक्स हो जाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड वाला, ये मैग्नेटिक वाला, तो अच्छा रहता है, वरना फाई से भी दिखा देंगे तो बात समझ में आती है कॉन्टेक्स्ट समझते हुए। ये एक स्केलर क्वांटिटी है, पहली बात, इसका कोई डायरेक्शन नहीं रहता, और ये होती क्या है तो ये आप जानते होंगे, नहीं जानते तो भी आप समझ लीजिए। फाई की गणना जब आप करेंगे तो लिखेंगे बी डॉट ए, जिसे आप लिख सकते हैं बी ए कॉस थीटा। ये एरिया वेक्टर है, एरिया वेक्टर सरफेस से नॉर्मली डायरेक्शन में होता है। अगर ओपन सरफेस है तो अगर ये ओपन मान लीजिए हथेली है मेरी, तो इसके, इसका एरिया वेक्टर किधर है, ये तो सरफेस एरिया हो गया, या तो इधर या इधर नॉर्मली ओपन सरफेस में। लेकिन जब क्लोज सरफेस लेते हैं तो वहां पर एरिया वेक्टर को आउटवर्ड डायरेक्शन में मानने का रिवाज है, या कन्वेंशनली हम आउटवर्ड डायरेक्शन में मानते हैं अगर ये कोई क्लोज सरफेस हो, जैसे कि क्यूब हो तो क्यूब में आप जो आउटवर्ड डायरेक्शन में ये क्यूब मान लीजिए, जल्दी से बना देता हूं, इसमें जो वेक्टर लेंगे इस वाले का, ये आउटवर्ड डायरेक्शन बाहर की तरफ लेंगे। ये कहने का तात्पर्य है मेरा, जैसे आप बात को समझ पावे। तो ये क्या रहा मैग्नेटिक फ्लक्स कि number of field lines passing through the area which is held perpendicular to the magnetic field. तो जितनी नंबर लाइंस पास होती हैं उन्हीं को हम फ्लक्स बोलते हैं। तो फिर से एक बार, number of field lines passing through the area which is held normal to the magnetic field, magnetic field lines बोल दीजिए। तो यहां पर लिखा भी है जिससे आप बातों को समझ जाएंगे। इसकी यूनिट वेबर होती है, ये यहां पर देखिए मेंशन किया, ऐसा यूनिट की बात कर रहा हूं। तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखेंगे। ये देखिए यहां पर दिखाया है कि ये एरिया अगर नॉर्मल है तो थीटा जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो होता है वन, तो फाई हो जाएगा इसका। और यहां पर देखिए इसका जो एरिया वेक्टर है, एरिया वेक्टर किधर है, इस सरफेस का एरिया वेक्टर इधर जा रहा है, नॉर्मल है इस सरफेस के, और मैग्नेटिक फील्ड इधर है, तो बीच का एंगल थीटा हो गया, तो इसके लिए बी ए कॉस थीटा लगाना पड़ेगा। और यहां एरिया वेक्टर भी इसी डायरेक्शन में है और बी भी इसी डायरेक्शन में है, तो थीटा की वैल्यू जीरो हो गई थी। तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्यों है क्योंकि इसी पे पूरी रामायण आगे बसती है। <laughs> खैर एक कदम आगे लेके चलते हैं। अब देखिए यहां पर कि अगर फाई की बात करें तो फाई को क्या लिखा जा सकता है, F upon Q V into sine theta into A. B जानते ही है, F upon Q V sine theta होता है, और फाई होता है बी ए। अगर एरिया वेक्टर और फ्लक्स मैग्नेटिक फील्ड एक ही डायरेक्शन में है तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड, तो ये F upon Q V sine theta into A हो जाएगा। डायमेंशन की बात करें तो ये डायमेंशन देखिए लिखी इसलिए कि कभी-कभी आप, आपके यहाँ एमसीक्यू भी आएंगे तो डायमेंशन भी पकड़ लीजिए, कभी-कभी पूछ लेते हैं उसमें, तो आप लिख पाएंगे M L square A minus one T minus two. इस तरीके से डायमेंशन की भी बात कंप्लीट हो जाती है। एसआई यूनिट की चर्चा आपसे कर ही चुके हैं, which is वन वेबर, और एक वेबर क्या होता है, one tesla into one metre square. ये आप कह सकते हैं the SI unit of magnetic flux is weber and one weber is the flux produced when a uniform magnetic field of one tesla ये 1 tesla acts normally over an area of 1 metre square. तो आप क्या बोल देंगे कि ये 1 वेबर का फ्लक्स है। बिल्कुल ये सब तैयार रखिए, पूरी सभी टॉपिक कवर करने करेंगे हम लोग। एक कदम और आगे लेके चलते हैं, CGS unit of magnetic flux. तो सीजीएस यूनिट क्या होती है इसकी? मैक्सवेल। ये कभी एमसीक्यू फैमसीक्यू में आ जाए तो आप इसको छक्का मार पाए इस बॉल पर। तो CGS unit of magnetic flux is Maxwell. 1 Maxwell is equal to 1 gauss into 1 centimetre square. इस तरीके से पकड़ते रहिए। गॉस होती है मैग्नेटिक फील्ड की सीजीएस यूनिट। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, रिलेशनशिप क्या है वेबर और मैक्सवेल में? ये रिलेशनशिप है, देखिए इसको भी ध्यान रखिए क्योंकि आपके यहाँ इस तकड़म पूछी जा सकती है। 1 वेबर is equal to 10 की पावर 8 मैक्सवेल। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, ये आगे पॉजिटिव एंड निगेटिव फ्लक्स। तो हमेशा पॉजिटिव निगेटिव, देखिए फ्लक्स एक स्केलर क्वांटिटी है लेकिन ये पॉजिटिव या निगेटिव दोनों हो सकती है। जैसे वर्क होती थी, वर्क आपने पढ़ा है क्लास 9 से शायद या उससे पहले से पढ़ा होगा। वर्क डन क्या होता है? एक स्केलर क्वांटिटी है लेकिन वर्क डन प्लस भी हो सकता है, वर्क डन माइनस भी हो सकता है। उसी तरीके से मैग्नेटिक फ्लक्स है जो कि स्केलर क्वांटिटी है लेकिन वो प्लस या माइनस दोनों हो सकती है। तो आप प्लस माइनस कैसे होगी? ऐसे होगी कि जब एक सरल भाषा का प्रयोग करें तो मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर में जब एक्यूट एंगल बनेगा, एक्यूट एंगल 90 से छोटा उसको कहते हैं, तो ये बन जाएगा पॉजिटिव फ्लक्स। क्योंकि कॉस, ये, ये फॉर्मूला लिखते हो ना, phi B A cos theta, तो अगर ये थीटा हमारा एक्यूट एंगल रहा तो ये फाई हमारा पॉजिटिव आ जाएगा, और अगर ये ऑब्ट्यूस हो गया थीटा तो फाई हमारा निगेटिव आ जाएगा। इससे क्या बात समझ में आई? इससे ये बात समझ में आई कि अगर मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एक्यूट एंगल है तो फ्लक्स पॉजिटिव, और अगर इन दोनों के बीच में ऑब्ट्यूस एंगल है तो flux will be negative. Simple सी बात ये है। और ये बात यहां और सिंप्लीफाइड वर्जन में दिखाई गई है कि देखिए फ्लक्स, ये मैग्नेटिक फील्ड और एरिया वेक्टर ये दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो theta is equal to 0 degree, तो फाई हो गया प्लस बी ए। और यहां पर देखिए मैग्नेटिक फील्ड इधर है और एरिया वेक्टर हमने इधर ले लिया है, तो दोनों के बीच में कितना एंगल है? 180 डिग्री। तो 180 डिग्री आप लोगे तो फ्लक्स आ जाएगा माइनस बी ए। तो इस तरीके से प्लस और माइनस ये पकड़ के चलना है। आपको बताया था कि कोई भी ओपन सरफेस लेंगे जब आप, तो नॉर्मल किधर भी ड्रॉ कर सकते हैं। जिस सवाल में ड्रॉ कर देंगे जिस तरफ एरिया वेक्टर के लिए, पूरे सवाल में वही पकड़ के चलेंगे। क्लोज सरफेस मिलेगी तो आउटवर्ड डायरेक्शन में एरिया वेक्टर। ये बात आप जानते भी हैं, मैं रिवाइज इसलिए करा रहा हूं कि पूरी बात पकड़ में आ जाए।
अब देखिए ये है Electromagnetic Induction किसे कहते हैं, what is Electromagnetic Induction. तो देखिए लिखा है the phenomena of production of induced EMF and hence induced current due to a change of magnetic flux linked with a closed circuit is called electromagnetic induction. क्या सरल भाषा में बात हुई? बात यह हुई कि अगर कोई कॉइल है और कॉइल मान लीजिए क्लोज है, क्लोज नहीं भी होगा तो भी इंड्यूस्ड ईएमएफ तो पैदा होगा ही होगा। क्लोज्ड कर देने से इसमें इंड्यूस्ड करंट भी पैदा हो जाती है। अगर इस क्लोज्ड लूप में या कॉइल में इससे जाने वाला फ्लक्स, ये फ्लक्स की कुछ लाइन मैग्नेटिक फील्ड की बना देते हैं, फ्लक्स अगर चेंज कर रहा है तो इसकी वजह से इस कॉइल में एक इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो जाता है और क्लोज सर्किट होने की वजह से एक इंड्यूस्ड करंट पैदा हो जाती है। इंड्यूस्ड करंट लिख देते हैं आई इंड्यूस्ड, और इस फिनोमिना को हम लोग कहते हैं Electromagnetic Induction. यही लिखा है। तो what is what is Electromagnetic Induction? किसी कॉइल से क्लोज सर्किट लिख दीजिए, क्लोज कॉइल लिख दीजिए, से लिंक्ड अगर फ्लक्स चेंज होता है तो उस वजह से इस कॉइल में इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो जाएगा और इसी वजह से एक इंड्यूस्ड करंट फ्लो करेगी। इस फिनोमिना को, इस घटना को हम लोग कहते हैं Electromagnetic Induction. अब मन में तुरंत ये सवाल आता है कि भाई अगर इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होता है, इंड्यूस्ड करंट पैदा होती है, तो आखिर कितनी होती है? तो इस पे फैराडे साहब ने बड़ा लॉ बनाए हैं, अभी हम पढ़ेंगे और वो इस चैप्टर की जान है। तो हम वहाँ जान जाएँगे कि घटना एग्जैक्टली क्या है, लेकिन यहाँ से बात पकड़ में आई होगी। अब आगे बात करते हैं ना कि दो तीन एक्सपेरिमेंट आपको इस बात को फील कराने के लिए, किताब में भी नॉर्मली तीन एक्सपेरिमेंट है, तीनों का जिक्र मैं धीरे-धीरे कर देता हूँ जिससे आप समझें कि Electromagnetic Induction की घटना क्या है। ठीक, तो यहाँ पर वही बात लिखी है कि फॉलोइंग एक्सपेरिमेंट 1 2 3 है। अब इसकी जगह मैं एक्सपेरिमेंट ही लेता हूं, बाकी आप थ्योरी पढ़ सकते हैं। देखिए ये पहला जो एक्सपेरिमेंट है, induced EMF with a stationary coil, ये कॉइल रुकी हुई है एंड मूविंग मैग्नेट, यानी ये जो कॉइल है ये रुकी है लेकिन ये मैग्नेट हिलाएँगे हम लोग। अब पहली सिचुएशन में इस मैग्नेट को हम इस चुंबक की तरफ, इस कॉइल की तरफ बढ़ाते हैं, तो जैसे आप बढ़ाओगे इसके अंदर पास होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ जाएँगी। भाई दूर ले जाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन कुछ जाएँगी कुछ नहीं। जैसे कि मैं एक स्लाइड ऐड करता हूँ, देखिए यहाँ पर जैसे ये है, अगर ये चुंबक ऐसे दूर है मैग्नेट, तो कुछ अधिकतर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसा हो सकता है कि इधर से चली जाएँ और कुछ इसमें से भी चली जाएँ।
बात समझ में आई होगी आपको ऐसे। अब अगर इसी में ये जो कॉयल है इसके पास में आप मैग्नेट ले आए, भाई इससे आप इसको आगे बढ़ाए, पास में ले आए, तो इससे जाने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज्यादा हो जाएंगी ना, और ना जाने वाली कम हो जाएंगी। तो देखिए पहले जा रही थी दो लाइंस, अब जा रही हैं, यहां पर फोटो में मैंने बनाई है चार लाइंस, आपको समझाने के लिए टू लाइन, और यहां पता नहीं कितनी, पांच है शायद, सम, समझ तो लोग ही। तो जैसे ही इसको आप पास लाते हो, इससे निकलने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज्यादा इसको इंटरसेप्ट करती हैं, या, या इस कॉइल से, इस लूप से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकलने लगती हैं। तो इसका क्या मतलब है कि there is a change in flux. ये क्या हुआ, इसका मतलब, इन दोनों का मतलब क्या हुआ कि there is a change in flux, change in flux, क्योंकि फ्लक्स को, मैग्नेटिक फ्लक्स को हमने समझा हुआ है बी ए कॉस थीटा। अगर बी में हो रहा है बदलाव, मतलब वही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इससे पहले च-, दो जा रही थी, अब पांच जा रही हैं, तो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। अगर चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स है तो फिर एक्सपेरिमेंट क्या शो करता है कि इस कॉइल में करंट फ्लो होने लगती है। वही बात की थी ना, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ बनता है और कॉइल क्लोज्ड है तो उसमें इंड्यूस्ड करंट फ्लो होने लगती है। ये हमें एक्सपेरिमेंटली दिखता है, केवल एक चीज नहीं दिखती और भी कई चीज दिखेगी। अब वापस आते हैं जो फोटो छपी हुई है, तो इसको पास लाएंगे तो इसमें एक तरह की करंट देखिए बन गई। इस गैल्वेनोमीटर को लगा रखे हैं जो डिटेक्शन ऑफ करंट कर देगा और छोटी करंट्स को नापने के काम भी आता है गैल्वेनोमीटर, तो वो भी काम कर देगा कि कितनी करंट है। अब हमने क्या किया, इसको मान लीजिए पीछे ले गए, इधर तो ला रहे थे वी आगे और इसको ले गए अब पीछे हटा रहे हैं, तो इसमें भी चेंज इन फ्लक्स होगा। पहले में फ्लक्स बढ़ रहा था, दो लाइन से पांच लाइन, पीछे ले जाओगे तो पांच से दो लाइन, तो फ्लक्स इज डिक्रीजिंग, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ फिर भी पैदा होगा, इंड्यूस्ड करंट फिर भी पैदा होएगी। उसकी वजह से देखिए करंट का जो डायरेक्शन है बदल गया। यहां पर करंट का डायरेक्शन आपको शायद दिख रहा होगा, इस डायरेक्शन में करंट है और यहां पर उसकी उल्टी डायरेक्शन में करंट मिल जाती है, but there is a current. आप कुछ कनेक्ट कर पा रहे हैं इससे कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हुआ तो करंट बनेगी, अगर क्लोज्ड लूप है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ तो बनेगा ही बनेगा, क्लोज्ड मिल गया सर्किट तो करंट भी फ्लो करेगी। फ्लक्स बढ़ रहा है तो करंट की एक डायरेक्शन इंड्यूस्ड करंट की, और फ्लक्स अगर घट रहा है तो करंट की दूसरी डायरेक्शन इंड्यूस्ड करंट की। तो ये तो एक्सपेरिमेंटली हमको दिखा। अच्छा, ये एक्सपेरिमेंटली जब दिखा तो बात यहीं खत्म नहीं हुई। तीसरी, ये तो हमने स्लाइड ऐड की थी, तीसरी बात में यहां पहुंच गए हम लोग। जब हम इसको रोक के खड़े हो गए कि हम इसको हिलाएंगे ही नहीं, हटो भाई देखें क्या होता है, तो यहां पर V is equal to zero कर दिया है।
अगर V is equal to zero कर दिया है तो हमने देखा कि जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इससे पास हो रही थी, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ मोटे तौर पे चार जा रही हैं, तो वो चार ही जा रही हैं, ना चार से घट रही हैं ना बढ़ रही हैं। इसका मतलब there is no change in flux. If there is no change in flux, there is no induced EMF, there is no induced current. तो बात पकड़ में आ रही है ना कि जहां पे चेंज इन फ्लक्स होगा वहां पर इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट पैदा होगी, जहां पर चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं होगा वहां पर ना ऐसी घटना यानी इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट नहीं पैदा होगी। साथ में फ्लक्स बढ़ रहा है चेंज में तो एक दूसरी तरफ करंट जाती है, फ्लक्स घट रहा है मतलब चेंज इन फ्लक्स हो रहा है लेकिन घट रहा है तो वो दूसरी तरफ करंट जाती है। इतनी बात पकड़ पाए। एक्सपेरिमेंट नंबर टू भी देख लेते हैं। देखिए यहां पर हमने मैग्नेट हिलाया था और कॉइल को स्टेशनरी रखा था। अब दूसरी कहानी में हम इस कॉइल को स्टेशन, इस मैग्नेट को स्टेशनरी रख देंगे और इस कॉइल को आगे पीछे कर लेंगे, कहेंगे भाई देखें ऐसा करके। तो लाइए इसमें अगले वाले घटनाक्रम में ऐसा किया, हमने मैग्नेट को रोक दिया कि हम मैग्नेट को नहीं हिलाएंगे, इस कॉइल को हिलाएंगे। तो हमने देखा सेम चीज होने लगी। अब मतलब वही जो घटनाएं समझाई थी वही यहां घटने लगी। अगर फ्लक्स चेंज इन फ्लक्स है तो करंट इंड्यूस्ड करंट पैदा होने लगी कॉइल में। अगर फ्लक्स बढ़ रहा है तो एक डायरेक्शन, घट रहा है तो दूसरा डायरेक्शन, और अगर इसको हिलाए ही नहीं तो नो इंड्यूस्ड करंट। इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है कि यार दोनों में से कोई भी हिले, रिलेटिव मोशन की बात चलने लगी। भाई तुम हिलो तो भी वही काम होगा, तुम हिलो तो भी वही काम होगा। तो इसका मतलब क्या है कि इन दोनों में रिलेटिव मोशन अगर हो जाए चेंज इन फ्लक्स के लिए तो काम बन जाएगा। रिलेटिव मोशन का मतलब होता है चाहे पहला हिले चाहे दूसरा हिले, रिलेटिव मोशन होने का मतलब है। तो ये कहानी आपको समझ में आ रही होगी। एक एक्सपेरिमेंट और है, उसको भी देख लेते हैं जिससे पूरी घटना हमें समझ में आए। ये जो कहानी है पढ़ देता हूं एक बार। Induced EMF by varying current in the neighbouring coil. दो कॉइल की घटनाएं हैं, वहां पे तो चुंबक लेके जुटे हुए थे। अब यहां पर क्या किया, ये कॉइल बनाई, एक गैल्वेनोमीटर रखा और एक कॉइल है जहां पर हमने रियोस्टेट की और बैटरी लगा के रखी है। जैसे ही हम टैप करते हैं की वैसे ही करंट बढ़ती है झट से। भाई जो करंट बढ़ती है ना, मान लीजिए हमें पांच एम्पेयर की करंट इसमें भेजनी है, तो ध्यान रखिएगा अगर हमें पांच एम्पेयर की करंट चाहिए तो स्टेप वाइज फैशन में बढ़ती है। ये समय, इसमें लगने वाला समय बड़ा कम होता है, लेकिन ये फिर भी कुछ होता है, फाइनाइट होता है। मतलब अगर आपने जीरो से स्टार्ट किया तो जीरो से बढ़कर पहुंचेगी 0.1 समझाने के लिए, फिर 0.2, फिर 0.3 और ऐसे करते करते ये पहुंचेगी 5। समझ रहे हैं ना?
ऐसा नहीं कि आपने चालू किया, वो तो समय बहुत कम लग रहा है इसमें, इसलिए झट से पाँच एम्पियर हो जाएगी, लेकिन वो बढ़ कैसे रही है? स्टेप मैनर में। ये समझाने के लिए फिगर्स लिख दिए हैं कि जीरो से कुछ बढ़ी, फिर कुछ बढ़ी, फिर कुछ बढ़ी, फिर कुछ बढ़ी। इसका मतलब क्या है कि अगर इसमें करंट बढ़ रही है ऑन करने पे स्विच, तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ रहा होगा, क्योंकि करंट से, करंट कैरिंग कंडक्टर से मैग्नेटिक फील्ड बढ़ता है। बढ़ने की वजह से इसमें अगर दो लाइनें जा रही थी तो अब बदला तो तीन लाइन जाने लगी, चार लाइन जाने लगी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, तो there is change in flux. और चेंज इन फ्लक्स होगा तो इसमें करंट देखी गई कि करंट दिख गई अपनी, यानी इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट। बात समझ में आ रही होगी। और जब इसको आपने ऑफ किया, की को क्लोज की जगह ओपन किया, तो जितनी मैग्नेटिक थोड़ी देर तक रोके रहे तो इसमें खत्म हो गई, मोमेंट्री करंट दिखेगी, क्योंकि जब ये पांच एम्पियर पहुंच जाएगा और पचास मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकाल रहा है, तो स्टेडी करंट जब मिल जाती है पांच एम्पियर की, तो पचासे लाइन तो निकालेगा। फिफ्टी लाइंस अगर जा रही हैं और इससे पास हो रही है, मान लीजिए पचास की जगह पचास इसने निकाली और पास हो रही है पच्चीस, तो पच्चीस फिक्स्ड है, तो there is no change in flux. आप समझ पा रहे होंगे। और if there is no change in flux, इसमें कोई भी आपको इंड्यूस्ड करंट नहीं मिलेगी। तो आपको मोमेंट्री जैसे ही ऑन करते हैं झट से दिखती है, फिर खत्म हो जाती है, कोई करंट नहीं। अब इसको ऑफ करिए, मतलब सर्किट को ओपन करिए। ओपन करेंगे तो पांच एम्पियर से करंट घटेगी, पांच से जरा सी घटी, जरा सी घटी, जरा सी घटी और घटते घटते शून्य होगी। फिर यहां पर चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स, लेकिन इस बार अगर पच्चीस लाइनें जा रही थी तो पच्चीस से घटी हैं बीस, पंद्रह, दस, तो करंट का डायरेक्शन उल्टी डायरेक्शन में आ जाता है। करंट इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होगा, इंड्यूस्ड करंट पैदा होगी, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में पैदा होगी। तो इन तीनों एक्सपेरिमेंट से हम ये समझ पाए हैं, जो ये पूरी, पूरा मैंने एक्सप्लेनेशन आपको कर दिया है, ये बातें यहां लिखी थी तो इस बातों को मैं स्किप कर रहा हूं, आप चाहें तो पढ़ लीजिएगा, लेकिन मैंने पूरी बात आपको इसमें समझा दी है, एक्सप्लेनेशन भी दे दिया है पूरा। तो अब इन एक्सपेरिमेंट से जो हमने किया, पूरा तीन तीन एक्सपेरिमेंट समझे जिससे हमारे जहन में ये बात घुस जाए, उससे हमें कन-, उससे हमने कंक्लूड क्या किया, what is the conclusions, what are the conclusions from these experiments. तो दो मेन कंक्लूजन्स हमें पैदा होते मिले। क्या मिला? पहला देखिए कि whenever the magnetic flux linked with a closed circuit changes, an induced EMF and hence an induced current is set up. पहली बात तो ये कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हो रहा है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ और सर्किट क्लोज है तो इंड्यूस्ड करंट हो जाएगा, बहने लगेगी, फ्लो करने लगेगी। दूसरी बात, the higher the rate of change of magnetic flux linked with the close circuit, the greater is the induced EMF of the circuit. इन्होंने कहा ये जो फ्लक्स चेंज होने की घटना है, अगर इसका रेट और तेज हो जाए, रेट का मतलब कम समय में ज्यादा चेंज, तो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ और ज्यादा पैदा होने लगता है। कहने का तात्पर्य क्या है, ये जैसे क्लोज सर्किट था हमारा या क्लोज लूप था हमारा, अगर हम एक मैग्नेट को समझाने के लिए इसको इसके पास ला रहे थे, है ना, वेलोसिटी थी समझ लीजिए v1, तो इसके अंदर फ्लक्स में चेंज होगा, इंड्यूस्ड करंट फ्लो होने लगेगी। लेकिन अगली बार हमने क्या किया, इस वाले मैग्नेट को और तेजी से लाए, पहले धीरे धीरे ला रहे थे तो फ्लक्स में दो लाइन से 20 लाइन धीरे धीरे बढ़ी और हम झट से ले आए बहुत तेज, यानी V2, V2 speed से लाए और V2 is much greater than V1। तो क्या होगा, बहुत कम समय में चेंज होने वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बहुत ज्यादा होंगी। कम समय में उतनी ही चेंज हो गई तो ज्यादा चेंज हो गया, रेट ऑफ चेंज। तो आप देखेंगे अगर पहले एक एम्पियर की करंट थी तो दूसरी दफा जब तेजी से लेके आए हैं हो सकता है पांच एम्पियर की करंट दिख जाए। समझ गए होंगे मेरा मुद्दा, मेरा मुद्दा मतलब इस कॉन्सेप्ट का मुद्दा है ना। तो ये बात पकड़ने की जरूरत इसलिए है कि कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपको मिल जाए कि ये क्या नाटक क्या है। खैर गुड, तो एक कदम और आगे लेके चलते हैं और कंक्लूजन हमने समझ लिया, ये दो पॉइंट जो लिखे थे। अब फैराडे साहब ने Electromagnetic Induction के दो लॉ दे दिए इन्हीं सब घटनाओं को देखते हुए। इसके पीछे भी इंटरेस्टिंग स्टोरी एक है कि ये, ये बाई चांस ऐसा कहते हैं, अब सच्चाई कितनी नहीं मालूम, कि वो ये बहुत सालों तक ये एक्सपेरिमेंट करते रहे। उनको विश्वास था कि चेंज इन फ्लक्स होने की वजह से, मतलब फ्लक्स मतलब चुंबक हिलाने से कॉइल के पास मुझे करंट मिलनी चाहिए, मिल नहीं रही थी। तो वो भाई साहब कई साल जब ऐसा किए तो एक दिन फेडअप हो गए और उन्होंने मैग्नेट उठाया और गुस्से में फेंका, हट <laughs> मतलब हट क्या बोला होगा, अंग्रेज आदमी थे, फ्रेंच आदमी, तो ऐसे फेंका तो वो बाई चांस उस कॉइल के बीच से निकल गया। पहले वो धीरे धीरे हिला रहे थे तो बीच से निकल गया और गैल्वेनोमीटर की सुई हिल गई और उन्होंने कहा अरे चमत्कार हो गया, बल्ले बल्ले, क्योंकि जो काम वो लगे पड़े थे और वो कुछ निकल नहीं पा रहा था, वो बाई चांस बाई लक उन्होंने झटके से फेंका और उस चुंबक से पार हो गया, अ, उस कॉयल से पार हो गया और there is a current, induced current. उन्होंने कहा अरे तो कमाल हो गया। फिर उन्होंने सारी रामायण लिख दी। यानी इससे क्या सीखे कि जो लोग मेहनत करते हैं लक भी उनका फेवर करता है, क्योंकि वो लगे हुए थे कई सालों से, तो झटके से फेंका तो वो लकी तो था कि वो कॉयल से पास हो जाए मैग्नेट, वरना तो खुला रास्ता था, वहां से भी पास हो सकता था। तो जो लोग हार्डवर्क करते हैं किस्मत भी उन्हीं की खुलती है, जुटे रहिए। हाँ, आइए चलिए अगली बात करते हैं मुद्दे की। तो बड़ी अच्छी बात भाई। तो लॉज ऑफ Electromagnetic Induction कौन से दो लॉ हैं, और इस लॉ को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जितना कहूं उतना ही कम है, क्योंकि ये लॉ आपसे लिखने को भी आते हैं और पूरा बेस Electromagnetic Induction का इन्हीं पे टिका है। जो बातें हमने समझी उसी को बस लिखा गया है। तो देखिए क्या है, first laws of Electromagnetic Induction. First law क्या है, फैराडे साहब के लॉज हैं ये। Whenever the magnetic flux linked with a closed circuit changes and EMF and hence a current is induced in it which lasts long only as the change in flux is taking place. This phenomena is called electromagnetic induction. ये बात मैं आपको समझा भी चुका था, फिर से रिपीट कर रहा हूं कि अगर किसी कॉइल से, क्लोज्ड कॉइल से लिंक्ड मैग्नेटिक फ्लक्स बदल रहा है तो उसमें एक इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो जाएगा कॉइल में, कॉइल में, और क्योंकि कॉइल क्लोज्ड है इसलिए इंड्यूस्ड करंट पैदा हो जाएगी। ये तब तक ही रहेगी जब तक कि चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा होगा। और इस पूरी घटना को, इस फिनोमिना को हम लोग Electromagnetic Induction कहते हैं। ये पहला लॉ है, आप समझ चुके हैं। फिर से ये इसलिए कि आप अच्छे से लिख पाएं और 100 में 100 लाएं, काहे को 99, 98, 95, पूरी ताकत लगाएं, काम होगा आपका। आगे चलते हैं, सेकंड लॉ क्या है। अब पहले लॉ में बताया गया कि इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होगा। अब मन में हमेशा ये आएगा भाई फिजिक्स में तो होता है, अगर होगा तो कितना होगा, उसके बिना फिजिक्स अधूरी है। तो अब स-, दूसरा सवाल ही खड़ा होता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना पैदा होगा, उसका भी इन्होंने निवारण अपने लॉ में कर दिया। बताते क्या है, the magnitude of the induced EMF is equal to the rate of change of magnetic flux linked with the close circuit. Mathematically उन्होंने, मैथमेटिकली उन्होंने क्या बोला, d phi by T T, d phi by D T, rate of change of magnetic flux, यही तो है, rate of change of magnetic flux is equal to EMF. E के ऊपर ये, अ, दो बार डंडे लगे हुए हैं या मॉडुलस लगा हुआ है, यानी केवल ये मैग्नीट्यूड है, न्यूमेरिक वैल्यू है। अच्छा, इस, इस दो डंडों को जब हटाएँगे तो माइनस साइन लगाना पड़ जाता है। अब ये आपसे ये भी सवाल बड़ा पूछा जाता है कि आखिर ये माइनस साइन क्यों, बहुत फेमस सवाल है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं E is equal to minus d phi by D T and E is equal to minus N d phi by D T. अगर ये, ये जो कॉयल है वो उसमें एक टर्न की जगह कई सारे टर्न हैं, बहुत सारे टर्न हैं ऐसे एन, तो जो एक से एक कॉइल में जो ईएमएफ था एन कॉइल में भी बनेगा उसी डायरेक्शन में, वैसे ही तो जुड़ जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि ये जो माइनस साइन है वो क्या बताता है? वो ये बताता है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ बनता है या इंड्यूस्ड करंट जो पैदा होती है वो इस तरह पैदा होती है जिससे उस कारण का वो विरोध कर सके जिससे वो बन रही है। समझ में थोड़ी आया होगा। कहने का ये मतलब है कि अगर आप, अगर आप मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ा रहे हैं, पहले दो लाइन थी अब चार कर रहे हैं, तो वो जो कॉइल है वो ये चाहेगी कि दो से चार ना हो, उसका अपोज करेगी, इसलिए निगेटिव साइन है। और ये बात लेंज लॉ को भी प्रूफ करता है। Negative sign indicates that the direction of induced EMF is such that it opposes the change है ये चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। जो मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज हो रहा है उसका वो विरोध करती है। अगर मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रहा है तो घटाने की कोशिश करेगी, अभी कैसे करेगी समझा देते हैं, और अगर घट रहा है तो बढ़ाने की कोशिश करेगा। ये माइनस साइन रिप्रेजेंट कर रहा है और इस माइनस साइन का पूरा लिंकेज लेंज लॉ से है। लेंज लॉ भी बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो ये बताता है कि इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन किधर होगी। अब तीसरी कहानी निकली ना इससे कि भाई Electromagnetic Induction होता है, कितना ईएमएफ बनता है, करंट कितनी बन रही, लेकिन किधर बन रही, तो किधर बन रही का जवाब लेंज लॉ देगा। अभी हम समझेंगे, उससे बात क्लियर और हो जाएगी। तो एक कदम आगे बढ़ा लेते हैं, लेंज लॉ की तरफ ही आ गए हम लोग। तो लेंज लॉ क्या बोलता है? This law states that the direction of induced current in a circuit is such that it opposes the cause which produces it, यानी उस कारण का विरोध करती है इंड्यूस्ड करंट जिससे वो, जिससे वो पैदा हो रही है। That is opposes the change in magnetic flux, इसका मतलब चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स में। तो ये मजाक के तौर पे मैं आपको समझा देता हूं, फिर एक मजाक करूंगा जिसमें आप बुरा ना मानेंगे तो मजा आएगा। देखिए क्या कहानी है। अब यहां पर ये एक मैग्नेट है, ये आगे इसमें बना के समझाया गया है, मैं यही समझा रहा हूं, उसको फिर आगे बढ़ा लूंगा हम लोग। नॉर्थ साउथ हमने लिखा। अब ये मान लीजिए इस वाले को, मैग्नेट को आप we velocity से इसकी तरफ ला रहे हैं। हमें मालूम है इसमें करंट पैदा होगी, लेकिन करंट पैदा होगी क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ रही है, पहले दो जा रही थी, पास जाएगा तो दस जाएंगी। तो ये इसका विरोध करेगा कि तुम मेरे पास नहीं आओ, हमें पसंद नहीं है ये।
भाई बढ़ रहा है ना मैग्नेटिक फील्ड लाइन, तो रोकने की कोशिश करेगा, आ, रुको रुको। अब ये रुको रुको कैसे करे, क्योंकि इसके पास कोई हाथ तो है नहीं कि थप्पड़ लगा दे, तुम मेरे पास क्यों आ रहे हो, ऐसा तो कर नहीं पाएगा कॉइल। तो इसको रोकने के लिए क्या करता है, ये जब नॉर्थ आगे बढ़ रहा है तो अपने इस फेस पे नॉर्थ पोल बना लेता है। कैसे? करंट फ्लो ऐसा कराएगा कि नॉर्थ पोल बन जाए। और करंट फ्लो कराने का आप जानते हैं नॉर्थ पोल कैसे लिखते थे, क्लॉक फेस रूल ऐसे, यानी इसमें करंट की डायरेक्शन कैसी हो जाएगी, एंटी क्लॉकवाइज। तो जैसे ही एंटी क्लॉकवाइज होगी ये नॉर्थ फेसिंग हो जाएगा और नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करता है, इसलिए रोकने का प्रयास कर लेगा। बात समझ में आ रही होगी। अब जब ये पास आ रहा था तो इसने अपना सिस्टम बना लिया, पास ना हो। अच्छा, अब देखते हैं जब ये दूर जा रहा होगा तो ये क्या करेगा, तो एक कॉइल फिर से बनाते हैं और यहां पर बना मैग्नेट साहब, और ये वेलोसिटी मतलब ये ऐसे ले जा रहे हैं तो समझ गए आप। अब आप दूर ले जा रहे हैं, अब इसमें ऐसी इंड्यूस्ड करंट पैदा होगी जो कहेगी दूर मत जाओ, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन मान लीजिए अभी 10 जा रही थी तो अब घट रही है ना, 10 से 8 6 चेंज हो रहा है, इस चेंज को नहीं चाहता, यानी घटो नहीं, बढ़ रहे हो तो बढ़ो नहीं, घट रहे हो तो घटो नहीं। तो अब ऐसी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, इसको ऐसा कुछ करना है जिससे जो घट रही है मैग्नेटिक फील्ड लाइन वो ना घटे, यानी ये मैग्नेट दूर ना जाए। भाई 10 से 6 हो रहा है तो दूर जा रहा है, तो कोशिश करेगी कि कुछ ऐसा कर दे कि दूर ना जाए, तो अट्रैक्ट करना पड़ेगा कि दूर मत जाओ। तो इसके लिए क्या होगा सीन, नॉर्थ के सामने ये बना लेगा साउथ पोल, क्योंकि साउथ पोल नॉर्थ पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, तो ये बन गया साहब साउथ पोल। और साउथ पोल में आप जानते हैं इसमें करंट कैसी होती है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और ये anti clockwise, anti clockwise. तो जैसे ही दूर जाएगा ये ऐसा बना लेगा साउथ पोल कि दूर मत जाओ, क्योंकि जो चेंज हो रहा है उस चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स का अपोज करना है। तो आखिर इसी change in, change in magnetic flux से ही तो पैदा हो रहा है और उसी का अपोज कर रहा है, इसीलिए इंटरेस्टिंग है। लेंज लॉ भी यही बोलता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ या इंड्यूस्ड करंट ऐसे क्या करती है लेंज लॉ के अनुसार, वो उस कारण का ही विरोध करती है जिससे वो पैदा हो रहा है। चेंज नहीं होगा तो बनेगी नहीं, और चेंज होने देना नहीं चाहती, ऐसा लफड़ा है। तो मैं मजाक के तौर पे क्या बोलता हूं, कई बच्चे अच्छा नहीं फील करते, लेकिन मुझे मजा बहुत आता है, आपको भी आएगा। ये कुछ समझ लीजिए लड़कियों की तरह, या आपकी दोस्त है, गर्लफ्रेंड है कोई, वो आप पास जाएंगे तो मना कर देंगे कि पास नहीं आइए आप, आपके दिमाग में रह जाएगा। और आप दूर जाएंगे तो दूर भी नहीं जाने देंगी कि अरे तुम कहां थे, कल आए नहीं, मिले नहीं। तो आपको ना पास जाने देंगी ना दूर जाने देंगी, आप लेंज लॉ फॉलो हो जाएगा वहां। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि कोई लड़की है प्यारी सी जो आप पसंद करते हैं, ना वो आपको पास आने दे रही है, आपकी आपकी गर्लफ्रेंड है या फ्रेंड है, ना आपको दूर जाने दे रही है, तो लेंज लॉ को फॉलो कर रही हो। <laughs> तो इस तरीके से मजाकिया अंदाज में इसको आप ध्यान रख सकते हैं काफी लंबे समय तक। और ये बिल्कुल मैंने एक एक डिटेल आपको बता दी समझा के, जिससे आप जीवन भर इसको ना भूलें। गर्लफ्रेंड तो वैसे ही नहीं भूलते आप, बड़े हो जाएंगे तो भी याद रहती पुरानी कहानी। <laughs> नहीं, आगे चलते हैं पढ़ाई की तरफ, है ना। मुद्दे की बात आ गई और आप समझ गए। अब यही जो घटना है ना, यही रामायण यहां कही गई है। अब यही रामायण कही गई है। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात क्या निकलती है कि सवाल ये उठता है कि भाई इसमें तो हमने कोई चीज सप्लाई नहीं की थी, तो अगर फ्लो ऑफ चार्जेस या करंट फ्लो हो रही है तो करंट फ्लो होने की एनर्जी कहां से आई इसमें? हम तो दूर से ही लगे हुए हैं, तो हमारे दूर से लगे होने पर ये जो भड़क रही है मैडम, ये इनको एनर्जी कहां से मिल रही है? तो इसका सवाल, इसका जवाब यह है कि जो आपने इसको पास लाने में वर्क डन किया है, वही वर्क या वही एनर्जी इसको मिल जाती है जिससे इसमें इंड्यूस्ड करंट पैदा हो जाती है। तो Lenz law conservation of energy को फॉलो करता है और इसी पर बेस्ड है ये। अदरवाइज क्या होगा, इसको इसमें अगर कोई एनर्जी खर्चा ना हो तो बैठे बैठे पता नहीं कितनी करंट मिल जाए अपने को। लेकिन कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी तो हर जगह लगता है, इनपुट आउटपुट, फ्री फंड की एनर्जी नहीं आती है ना। तो ये आप यहां पर ये लिखा हुआ देखेंगे एक तगड़ा पावर स्टेटमेंट कि Lenz law and conservation of energy, यानी Lenz law conservation of energy को फॉलो करता है। जितनी मेहनत हम करते हैं किसी चुंबक को, मैग्नेट को पास लाने में, वही हमारा एनर्जी मिल जाता है कॉइल को और उसी से इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है। या कह दीजिए कि जब हम दूर ले जाने में कुछ मेहनत कर रहे हैं तो वैसा हो जा रहा है। बात समझ में आई होगी। अगर कोई कहीं सवाल आ जाए कि Lenz law conservation of energy को फॉलो करता है तो आंसर करता है। कैसे करता है, जो पूरी रामायण अभी समझाइए, आप वन टू थ्री करके उसको कॉपी पेस्ट मार देंगे, मतलब दिमाग से, है ना। अब चलते हैं और एक सवाल है छोटा सा, वो करने का प्रयास करते हैं। देखिए अब इसमें a rectangular loop of area, ये देखिए एरिया दिया हुआ है इसका 20 सेंटी, ए लिख दीजिए एरिया, या कई किताबों में एस लिखा होता है, जो भी लिखना चाहें लिख ही दो यहाँ पे। तो ये हो गया साहब कितना, 20 सेंटीमीटर इंटू 30 सेंटीमीटर, यानी 600 सेंटीमीटर, और इसको मीटर में लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सिक्स इंटू टेन की power minus two metre square. उम्मीद है आप बातों को समझ पाए होंगे। अच्छा, is placed in a magnetic field of 0.3 tesla, तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू दे रखी है 0.3 tesla with it plane normal to the field. अगर ये नॉर्मल टू द फील्ड है तो एंगल कितना होगा? फील्ड ऐसा है और आपने रेक्टेंगुलर लूप यानी ऐसे लूप को नॉर्मल टू द फील्ड रख दिया है, तो इसका एरिया वेक्टर भी, जिसे मैं ए कैप दिखा देता हूं, है ना, S cap, A cap, N cap, कुछ भी शो करिए, मुद्दा वही है, एरिया वेक्टर, है ना, यूनिट वेक्टर, एरिया का यूनिट वेक्टर। तो ये इसका डायरेक्शन इधर है, देखिए, या मैं इसको यूनिट कीजिएगा ऐसे ही बता दो, कोई समस्या नहीं है। और साथ में बी भी इधर है, तो what is the angle in between that? Zero degree का एंगल बन, बन गया है, है ना, क्योंकि एरिया वेक्टर प्लेन के परपेंडिकुलर होगा। तो यहां फाई निकालने की बारी अगर आए तो फाई को हम कैसे कहते हैं? बी ए कॉस थीटा, और थीटा है शून्य, तो ये हो गया B A cos zero, cos zero one होता है यानी बी ए। अब बी ए की वैल्यू डाल दीजिए यहां पर, बी था पॉइंट थ्री टेस्ला और एरिया कितना है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू, क्षेत्र अठारह, वन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस टू वेबर। ये पहले वाले का आंसर आ गया है, अभी दूसरा वाला भी कर लेंगे। तो पहला वाला बड़े प्यार से निकला, अक्सर ऐसे सवाल मिलेंगे आपको बोर्ड में, बिल्कुल निश्चिंत होकर उसको करिए। अच्छा कलर बदल लेते हैं, ब्लू ले लेते हैं इस बार। अब दूसरे पार्ट का क्वेश्चन है, उसको समझते हैं। अच्छा, पैरेलल टू द फील्ड, अब पैरेलल टू द फील्ड है, ये देखिए फील्ड है और कॉइल को मैं ऐसे दिखाता हूं, ये ऐसे रेक्टेंगुलर कॉइल है, तो इसका एरिया किधर हो जाएगा? एरिया वेक्टर अब इधर हो जाएगा, बी इधर है। बात पकड़ में आ रही होगी। तो अब एंगल कितना बना बच्चे हो? 90 डिग्री बना है ना। अब 90 बना तो कॉस 90 कितना होता है मालूम होगा आपको, तो cos 90 is equal to zero. ये हमें लगता है हम लोग तीसरा पार्ट करने लगे हैं, तो तीसरा लिखता हूं, दूसरा भी करके दिखाता हूं। तो तीसरा पार्ट है, ये थर्ड पार्ट है, ध्यान रखिएगा। तो थर्ड पार्ट में कॉस 90 की वैल्यू जीरो, इसलिए फ्लक्स विल बी जीरो, क्योंकि इस फॉर्मूले में कॉस 90 डालेंगे तो फ्लक्स कितना आ जाएगा? शून्य। आंसर ऑफ थर्ड, जैसे भूले ना। नंबर टू की बात कर लेते हैं, बोल रहा है inclined 30 degree to the field, 30 degree to the field. देखिए अब ऐसे क्वेश्चन में गलती कर सकते हैं कई बच्चे, जानते हो क्या गलती कर सकते हैं कि थीटा की वैल्यू हो सकता आप 30 डिग्री ले लें, वो गलती हो जाएगी। देखिए यहां पर बी ऐसे है और ये जो रेक्टेंगल है वो 30 डिग्री ऐसे बना रहा है, एरिया वेक्टर से नहीं बना रहा है। एरिया वेक्टर तो इधर होता है, परपेंडिकुलर टू द सरफेस, और ये पूरा 90 थीटा है तो ये कितना हो जाएगा 60। तो थीटा आपको लेना होगा 60 डिग्री। ये गलती कई बच्चे कर देते हैं और जो भी गलत, जो भी ये गलती करेगा सवाल गलत हो जाएगा। समझ गए होंगे मेरे ख्याल से, पकड़ में आया ना, ये एरिया वेक्टर है नॉर्मल और ये 30 बना रहा था, तो angle is equal to 60 degree. अब यहां पर फाई की वैल्यू ले लो, बी ए कॉस 60 डिग्री, ये वैल्यू रख दी और इसको सॉल्व कर लीजिए आप। बी ए की वैल्यू 0.3 थी और एरिया था सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू, इसको यहां से हट सकता है, माइनस टू, और कॉस 60 की वैल्यू कितनी होती है हाफ, दो से काट दीजिए आ जाएगा 0.9 वेबर, आंसर हो गया। इस तरीके से आप इसको बढ़िया कंप्लीट कर सकते हैं। मैं हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट या नोट डाउन जैसे भी आप करते हैं वो चीज कर सकते हैं। तो मैं इसको थोड़ा नीचे लाता हूं और आ गया शायद। तो इसको अब मैं हट गया हूं, इसको आप नोट कर लीजिए, इसको थोड़ा ऊपर भी कर दूंगा जिसे आप प्रेम पूर्वक इसको कर पाएं। तो इसको थोड़ा सा ऊपर भी कर देता हूं, ये भाई ये स्क्रीनशॉट या जो भी आपको पसंद हो जो तरीका उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं हम लोग। तो एक सवाल और है, ये थीटा दे रखा है कुछ, तो इसको भी निपटाते हैं। देखिए सवाल पढ़ लें। तो लिखा है the magnetic flux through a coil perpendicular to the plane is varying according to the relation. ये थीटा का मतलब ये फ्लक्स दिया है, ये थीटा ना देके इसको फाई, ये नहीं कहीं बच्चे कंफ्यूज ना हो जाएं, दिस इज फाई. इस तरह से ये कहानी है मैग्नेटिक फ्लक्स की। अब calculate the induced current through the coil at t is equal to 2 second if the resistance of the coil is 5 ohm. तो इंड्यूस्ड, अब ये देखिए बड़ा ये ठीक ठाक सवाल है, सरल है बहुत, लेकिन समझना होगा। अब हमको जानते हैं ईएमएफ कैसे पता चलता है, d phi by D T से मैग्नीट्यूड की बात करें तो हम लोग, तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, मैं ई लिख देता हूं induced EMF, only numeric value, तो डी फाई बाई टी, अगर न्यूमेरिक वैल्यू नहीं लिखेंगे तो ऐसे लिखना पड़ता है, ये तो डायरेक्शन ही बताता है ना केवल, तो उस हिसाब से काम कर सकते हैं जहां जिस चीज की रिक्वायरमेंट लग रही है। कहीं डायरेक्शन है तो डायरेक्शन आप अलग से बता दीजिएगा, और चाहते हैं तो लिख भी दीजिएगा, जैसी आपकी इच्छा। मतलब यहां पे न्यूमेरिक वैल्यू ले ली। अब ये आप इसको इंटीग्रेट डिफरेंशिएट करेंगे, plus four t square plus two t minus five, तो आपको ईएमएफ निकल आएगा। तो कर देते हैं पांच तीन पंद्रह टी स्क्वायर, डिफ्रेंशिएट करने के बाद डिफ्रेंशिएशन कर लेते होंगे, और आठ टी और प्लस टू, बस ये कहानी इतनी बन गई। अब ये कहानी क्या थी? ये कहानी है एक टाइम दे दिया टी बराबर दो सेकंड पर, ये इधर, तो यहां पर टी की वैल्यू ना दो सेकंड रखनी होगी कि उस समय ईएमएफ इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा। तो 15 2 का square plus eight into two plus two, तो चार साठ और सोलह छिहत्तर दो अठहत्तर वोल्ट, ये इंड्यूस्ड ईएमएफ निकल आई। अब कह रहा है इंड्यूस्ड करंट बताओ, तो जो करंट की वैल्यू होती है वो तो होती है ई वी अपॉन are या ई अपॉन आर. ई निकाल चुके हो 78 वोल्ट है और रेजिस्टेंस दिया है 5, तो ये 78 अपॉन 5 यानी 15.6 एम्पियर की करंट आपकी आ गई। इस तरह से सवाल हो जाएगा। देखिए एक बेहतर सवाल है और आना चाहिए, आ जाए तो घबरा ना जाइएगा, नोट कर लीजिए। मैं हटता हूं और फिर अगली कहानी करते हैं। तो ये इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप, या, अ, जो भी चीज़ करना चाहते हैं, नोट डाउन करना चाहते हैं, पॉज करके नोट कर लें वगैरह वगैरह। खैर चलो, अब तक हो गया होगा, एक दो सेकंड हो गए, तो आगे की कहानी करते हैं। एक और सवाल लेते हैं 10 ओम रेजिस्टेंस का, इसको भी करके देखते हैं। लिखा है 10 ओम रेजिस्टेंस, आर की वैल्यू 10 है, लिख ही लो यहाँ भाई, आप इसी तरह न्यूमेरिकल करिएगा ऐसे लिख लिख के। कॉयल हैज 1000 टर्न्स, एन की वैल्यू लिख दो 1000, and a time, and at a time 5.5 into ten के power minus four weber of flux passes through it. किसी समय जो फ्लक्स पास हो रहा था, जिसे मैं अभी फाइव वन लिख देता हूं, 5.5 इंटू टेन की power minus four weber. If the flux falls to this one, flux falls कर गया यानी फाइव टू की जो वैल्यू है 0.5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर वेबर, इतना हो गया। और कितने टाइम में ये कहानी हुई है, तो टी की वैल्यू है 0.1 सेकेंड। ये डाटा मिल गया। Find the EMF generated in volts, हमको निकालना है ईएमएफ, यानी पता करना है ईएमएफ और and the charge flown through the coil. Charge flow का मतलब है करंट निकालनी है, मतलब निकालना तो चार्ज है लेकिन करंट के थ्रू आएगी। तो ये पूरा डाटा इस तरह लिख लीजिए, जो न्यूमेरिकल करने में जिनको असुविधा होती है हमेशा पढ़ें और इस तरह जो सिंबॉलिक फॉर्म है क्यू आर टी वी ऐसे लिख लीजिए। कहानी मत लिखिएगा कि resistance is equal to 10 ohm, नहीं जिंदगी में नहीं निकलेगा सवाल, ठीक है। अब, अब चल, अब, अब हमें मालूम है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है उसका फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ रखा है, E is equal to minus d phi by d t, यानी इसको लिख सकते हो minus N phi two minus phi one upon T. ठीक, ये फॉर्मूला है, इसी में इनकी वैल्यू डाल के काम तमाम कर देंगे। तो आइए करते हैं, मेरे ख्याल से कलर बदलने थोड़ा मजा आएगा। तो E is equal to लिखा माइनस एक हजार चक्कर थे, टर्न्स थे, और उसके बाद इंटू ब्रैकेट फाइव टू की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus four minus five one है five point five into ten की power minus four whole upon T, और टी दिया है जीरो पॉइंट वन सेकेंड। ये देखिए, ये पूरी वैल्यू डाली। अब इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे ना तो यहां ई की वैल्यू मिल जाएगी पांच वोल्ट। ये देखिए, अब यहां पे मैं कलर फिर से बदल लेता हूं, थोड़ा सा दिखाई पड़े आपको। ई निकाल लिया पांच वोल्ट, तो ये पहला आंसर तो निकल आया, यहां पे आंसर भी लिख दो। लेकिन अब दूसरा पूछा है कि चार्ज बताइए, तो चार्ज की वैल्यू क्या होती है, पार्ट नंबर टू, यानी Q is equal to I into T, ये आप जानते ही हैं। तो इसके लिए निकालना पड़ेगा I, तो थोड़ा मैं इसको ऊपर करना चाहूंगा और इसके लिए I find करना है, तो I होता है E upon R। तो E कितना निकाला है, पांच वोल्ट, रेजिस्टेंस दिया है क्या, दस ओम, तो करंट कितनी मिल गई, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। अब ये लग गया कहानी आराम से, यानी Q is equal to I T, और I की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर और T है जीरो पॉइंट वन सेकेंड, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव कूलाम, ये आपका आंसर आ गया है। तो देखिए इसको भी नोट कर लीजिए, बिल्कुल ऐसे सवाल कर लेंगे एकदम काम बन जाएगा आपका। तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे करता हूं और आपको दिखाने का प्रयास करता हूं। तो ये रहा, इसको आप नोट डाउन करें, फिर अगली बात हम लोग करेंगे, ठीक है। तो इसको नोट कर लिया होगा, थोड़ा सा ऊपर भी कर दूं यहां तक, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे की बातचीत करते हैं। चलिए बढ़िया, अब देखिए अगली चर्चा को आगे लेके चलते हैं। अब यहां पर क्या है कि मेथड ऑफ, ग्रीन कलर लेते हैं, method of generating induced EMF, जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है उसको, उसके मेथड्स क्या हैं उसको जनरेट करने के, ये भी जान लीजिए। तो सबसे पहला मेथड हो गया induced EMF by changing the magnetic field. भाई किसी भी लूप से, जैसे यहाँ फोटो बनी है, या आप ऐसे बना दीजिए, ये कोई लूप है इस, या क्लोज्ड कॉइल है, इससे जाने वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है आप बदल दो, पहले एक टेस्ला था, दो टेस्ला कर दो, तो जैसे ही बदलेंगे इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो जाएगा। समझ रहे हैं आप? दूसरा, induced EMF by changing the area of the coil. दूसरी चीज क्या कर सकते हैं, जैसे ये फोटो बना है कि ये एक एरिया पकड़ा आपने, मैग्नेटिक फील्ड में कोई चेंज नहीं कर रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड लगा हुआ है। अब इसमें पहले ये क्लोज वाला एरिया इतना है और आपने इसको इधर भगाना शुरू कर दिया, तो अगले कदम पर क्या हो जाएगा, ये यहां पहुंच जाएगा, तो एरिया बढ़ जाएगा ना, ये ए वन ए टू। तो हम जानते हैं फ्लक्स में बी ए कॉस थीटा होता है, तो जहां आपने एरिया को चेंज किया, बढ़ाया या घटाया, वहां चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो जाएगा और आपका इंड्यूस्ड ईएमएफ बन जाएगा। तो इस रेल को आप आगे या पीछे कहीं भी ले जाएंगे तो चेंज इन एरिया होगा और उस वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेगा और इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा होगा। खैर अगली बात करते हैं नंबर तीन, induced EMF by changing relative orientation of the coil and the magnetic field. अब इसमें क्या किया कि ना हमने मैग्नेटिक फील्ड बदला, ना हमने एरिया बदला, अब हम थीटा बदला। भाई यही तो देखिए कितना सरल होता है ये सब। ये आप लिख के चलते हैं तो एक बार बी बदला, एक बार ए बदला, एक बार थीटा बदलेंगे तो तीन तरीके निकल आए। उसमें बहुत सब एकदम सरल होता है ये सब, प्यार से देखेंगे दोस्ती हो जाएगी, है ना। तो यहां पर अब इस थीटा को बदल रहे हैं, जैसे आपको जनरेटर में या मोटर में, ये आप टेंथ क्लास में भी पढ़े हुए हैं, टेंथ में था जहां तक, तो ये आप इस कॉइल को घुमाने लगी, मैग्नेटिक फील्ड है उसमें कॉइल को, ऐसे कॉइल है इसको घुमाइए तो इसका एरिया वेक्टर से बनने वाला एंगल बदलता जाएगा और आपको क्या मिल जाएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ, इंड्यूस्ड करंट, बस। और इसका जो इक्वेशन लगता है यहाँ पे देखिए, ईएमएफ जो बनता है वो होता है NBA omega sine omega T. ये इसलिए लिख दिया है कि इस पे सवाल अवाल कभी आ जाते हैं तो आप निपटा दीजिएगा। एन है number of turns in the coil, B है मैग्नेटिक फील्ड, ए है area of the coil, omega है उसके एंगुलर वेलोसिटी घूमने की एंगुलर वेलोसिटी, और साइन ओमेगा टी, टी है जिस टाइम पर आपको निकालना है। और अगर इसी को, इस एनबीए को देखिए, एनबीए ओमेगा जो लिखा है इसको जो है चेंज ई नॉट लिख दिया जाता है इतने को, तो ये ई नॉट हो गया साइन ओमेगा टी, और ओमेगा को लिख सकते हो टू पाई एफ टी, तो टू पाई एफ टी, तो ये फॉर्मूले सेम है, बस इसको छोटा करने के चक्कर में ई नॉट कर दिया है, पीक वैल्यू होती है वैसे। तो ये आप समझ गए होंगे कि इसकी गणित <laughs> क्या है। आगे चलते हैं एक कदम बेटा और चीजों को, अच्छा ये एक सवाल आ गया है तो इस सवाल को कर लेते हैं पहले।
ये बता रहा है circular loop of area 300 centimetre square. तो ए लिखो पहले भाई, जैसे हम लोग या आप करेंगे एग्जाम में, इसको मीटर में चेंज कर लो। तो मीटर में चेंज करेंगे तो 300 इंटू टेन की power minus four metre square, 25 turns हैं, 25 टर्न हो गया। Rotates about its vertical diameter with an angular speed, angular speed का मतलब ओमेगा दिया हुआ है 40 per second, in a uniform horizontal magnetic field of this value, B is also there. ये कहानी हो गई। Obtain the maximum voltage induced in the coil. ये जो कहानी थी यही मैक्सिमम वोल्टेज थी, पीक वैल्यू या मैक्सिमम वोल्टेज। तो इस ई नॉट की वैल्यू मैं लिख दूं कहीं पर तो ज्यादा कनेक्ट करोगे। ई नॉट है एन बी ए ओमेगा, ठीक। तो ये फॉर्मूला ही हमको यहां लगा देना है। आइए लगा देते हैं। इसको देखते हुए हमने यहां पर लिखा ई नॉट जो कि है मैक्सिमम वैल्यू, और ये कितने के बराबर है, एन बी ए ओमेगा। सारी वैल्यूज तो दी हैं, 25, 0.05, एरिया है 300 इंटू टेन की पावर माइनस फोर और ओमेगा है 40। सबको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 1.5 वोल्ट। ये आपका आंसर हो गया। मैं हट जाता हूं, नोट कर लीजिए, बड़े प्यार से काम हो गया। आइए ये देखिए, नोट करिए इसको और फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब अच्छा, ये आ गया सेल्फ इंडक्शन। अब ये सेल्फ इंडक्शन और म्यूचुअल इंडक्शन, ये आखिरी टॉपिक है, चैप्टर बहुत छोटा है और पूरा आपको नंबर देने के लिए बना है और नंबर आप ले लीजिए। तो देखते हैं सेल्फ इंडक्शन क्या चीज होती है, बाकी जो लिखा वो अभी समझा देंगे। देखिए सेल्फ इंडक्शन में क्या होता है, जैसे आपने एक कॉइल लगा रखा, इस कॉइल में बैटरी लगाई है, जैसे ही इसको आप सर्किट क्लोज करते हैं तो इसमें जब करंट फ्लो होती है तो इस कॉइल में क्या होगा, करंट बढ़ेगी। मैंने आपको बताया था कि 5 एम्पियर की करंट जानी है तो 0 से 5 बढ़ती है स्टेप मैनर में, 0 से थोड़ी बढ़ी, फिर थोड़ी और बढ़ी, फिर थोड़ी और बढ़ी, फिर थोड़ी और, ऐसे करते करते 5 एम्पियर पहुंचेगी। तो ये कुछ समय लेती है। तो जब ये कुछ समय लेगी इस कॉइल के अंदर, तो कॉइल के अंदर ही बैक ईएमएफ इंड्यूस्ड जो Electromagnetic Induction वाली घटना समझे थे, वो कॉइल के अंदर ही चेंज इन फ्लक्स होने लगेगा, क्योंकि इससे लिंक्ड वाला फ्लक्स बदल रहा है, करंट जा रही है, फ्लक्स पैदा हो रहा है।
और करंट बदल रही है तो फ्लक्स बदल रहा है, तो इसके अंदर जाने वाला फ्लक्स बदल रहा है। जब फ्लक्स बदल रहा है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हो गया और वो इंड्यूस्ड ईएमएफ इंड्यूस्ड करंट पैदा कर देगा। तो इसमें से इसमें एक, एक बैक ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट पैदा हो जाती है खुद ही। इसीलिए बोल रहे हैं सेल्फ इंडक्टेंस। सेल्फ मतलब स्वयं, खुद, खुद ही पैदा हो जाती है। इसमें जो करंट की डायरेक्शन होती है, जो हमारी नॉर्मल करंट है जो हम इससे बैटरी से फ्लो करा रहे हैं, वो तो इस डायरेक्शन में है, लेकिन जो इंड्यूस्ड ईएमएफ बनता है उसको बोलते हैं बैक ईएमएफ। वो इसका अपोज करेगा और करंट की डायरेक्शन इसके अपोजिट। ये अगर इधर है तो ये इधर है, अगर ये बढ़, क्लोजिंग स्विच है तो बढ़ती हुई करंट है, तो अगर घटती हुई, देखिए ओपनिंग स्विच अगर आपने ऑफ कर दिया तो यहां पे फ्लक्स जो है वो घटने लगेगा, तो इंड्यूस्ड करंट क्या करेगी, घटो नहीं तो उसका सपोर्ट करेगी। तो जिस डायरेक्शन में करंट है, मतलब घट रही है बेसिकली, उसी डायरेक्शन में इंड्यूस्ड करंट फ्लो होने लगती है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये क्लोजिंग स्विच है, ये ओपनिंग स्विच है। बात पकड़ पा रहे हैं? ये सारी घटना जो घट रही है वो स्वयं खुद ही हो जा रहा है। यानी जैसे कि मान लीजिए हम भूखे हों और मजाकिया अंदाज में खूब खाना मिले तो हम इतना खा लें कि हमारा पेट खराब हो जाए। तो हमने खुद ही कोई दिन से खाना नहीं मिला तो मिला, हम खुद ही अपना रोक नहीं, विरोध नहीं कर पा रहे हैं। विरोध कर दिया, भाई सब हो गया कल्याण, निकल गया खाना। <laughs> तो ये जो घटना घट रही थी वो खुद ही अपने में करंट डाल रहे हैं और खुद ही परेशान हो गया, खुद ही बैक ईएमएफ बन गया, खुद ही इंड्यूस्ड करंट बन गई जो उस चीज का अपोज कर रही। जो आप खाने जब खाते जाते हैं यहां तक भर जाता है तो बैक ईएमएफ बन जाता है। ये अच्छा एग्जाम्पल होगा। खा रहे हैं, मान लीजिए खूब भूखे हैं, हम्म, बीस पूड़ी खाएंगे। <laughs> अब क्या हुआ, खाते गए दस पूड़ी अंदर, पंद्रह पूड़ी अंदर। अब उसके आगे जब चलेंगे तो हमारा तो बैक मारेगा ना, पेट खूब बढ़ चुका है यहां तक। अब जब आप लेंगे तो फ्लक्स मारता है ना ऊपर, तो आप कहेंगे जा नहीं रहा है, लेकिन आपको स्वादिष्ट लग रही है तो आप झोंके रहेंगे और वो फ्लक्स मारता रहेगा। तो ये खुद में ही कल्याण हो गया। कैसा एग्जाम्पल दिया मेरी समझ में नहीं आया, एकदम क्लिक कर जाता तो मैं बोलने लगता हूं। एनीवे, आपकी पकड़ में आ रही होगी बात, खुद में घटना है, इसीलिए इसको बोलते हैं सेल्फ इंडक्टेंस। अच्छा, ये देखिए यहां पे लिखा भी है, the phenomena of production of induced EMF in a coil when a changing current passes through it, it is called self induction. अब ये जो सेल्फ इंडक्शन हो रहा है ये अलग-अलग कॉइलों में अलग-अलग होएगा।
और अलग अलग करंट के लिए होगा। तो हम क्या देखते हैं कि एक इसका कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ कंडक्टेंस निकालते हैं, इसका सिंबल होता है एल। अब वो क्या है आपसे पूछा भी जाता है, उसको भी समझने का प्रयास कर लेते हैं। देखिए कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस, जिसे ये एल होता है, इसका मतलब एल है, अभी लिखा लिखा भी होगा, ये एल है। तो आप क्या देखते हैं कि जितना flux is proportional to I, जितना ज्यादा करंट आप बहाते हैं, फ्लो करते हैं, उतना ही फ्लक्स पैदा हो जाता है उसमें फाई। तो यहां पर कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी यूज करते हैं एल आई। तो एक तो ये फॉर्मूला हो गया आपका, phi is equal to L I. What is L here? L is the coefficient of self inductance. ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है, मेरे ख्याल से दिख रहा होगा, कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस क्या है, एल है। तो एक फॉर्मूला बेसिक हो गया phi is equal to L I. दूसरा हम क्या करते हैं कि इसी को अगर differentiate d phi by D T निकाल दें, जो कि ईएमएफ से जुड़ता है जाके, तो बैक ईएमएफ क्या मिलता है, E is equal to minus d phi by D T, मतलब minus L D I by D T. तो एक फॉर्मूला ये भी बन जाता है E is equal to minus L D I upon D T. ये भी आप पकड़ पाए होंगे, ये बैक ईएमएफ है और ये कितना बन रहा है इस बात से पकड़ लेते हैं। एल है self coefficient of self inductance, और सेल्फ इंडक्टेंस की जो यूनिट होती है वो हेनरी होती है, capital H is the symbol. तो ये बात पूरी पकड़ में आई होगी, यही बात यहां सेल्फ इंडक्शन में समझाई गई, इस पे सवाल भी आता है, आपसे पूछा भी जाता है। एक कदम और आगे लेके चलते हैं। अब यहां पर कुछ वैल्यूज हैं, देखिए जो लॉन्ग सोलेनॉइड में इसका एल की क्या वैल्यू होती है आपसे निकालने को आ जाता है डायरेक्ट फॉर्मूला। ये देखिए लॉन्ग सोलेनॉइड अगर ऐसे ले ले, लॉन्ग सोलेनॉइड किसे बोलते हैं, जिसका रेडियस से ज्यादा उसकी लेंथ होती है काम्बर की, तो वो हो जाएगा लॉन्ग सोलेनॉइड। उस समय जो कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस आता है मेरे बच्चों, वो mu naught N square L A आता है। म्यू नॉट हम पहचानते हैं <laughs> permeability of free space. Small N क्या है, number of turns per unit length. आप जानते थे ना, N is equal to capital N upon L कह दो, capital N number of turns होते हैं, तो number of turns per unit length, ध्यान रखना गलती हो जाती है। और एल है इसकी लेंथ और ए है इसका क्रॉस सेक्शन एरिया। तो कभी भी निकालने को आवे तो आप इसका इस्तेमाल कर लीजिएगा। अब इसी में जो एन है ना, वो एन बाई एल अगर फॉर्मूला लगा देवें तो ये वैल्यू बन जाती है mu naught N square capital N square A upon L. दोनों फॉर्मूले एक ही हैं, जहां जो लगे लगा दीजिएगा, कौन सी किताब पढ़ रहे हैं क्या दिया है उसमें भी अलग-अलग ऐसे लिखा हो सकता है, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये दोनों क्या है, सेल्फ इंडक्टेंस के फॉर्मूले हैं, और किस केस में है, लॉन्ग सोलेनॉइड के केस में। ठीक, अब देखते हैं अच्छा, factors on which self inductance depends. Self inductance किस चीज पर डिपेंड करता है? तो आप ये फॉर्मूला अभी देखे थे, <coughs> mu naught N square A upon L, ठीक। इसी से पहचान लीजिए कि नंबर ऑफ टर्न्स अगर हम बढ़ाते हैं तो एल बढ़ जाएगा। Area of cross section L is proportional to A and permeability, यानी ये म्यू नॉट की बात कर रहा है। अगर ये उस, अ, जो क्या बोलते हैं, अ, मीडियम डाल दिया, म्यू डाल दिया, सॉफ्ट आयरन डाल दिया सपोज करिए, तो म्यू नॉट की जगह म्यू हो जाएगा। इस पे डिपेंड करेगा कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस। तो ई की वैल्यू और सेल्फ इंडक्टेंस बढ़ने से ई बढ़ जाता है, बैक ईएमएफ बढ़ जाएगा, क्योंकि ई इज इक्वल टू आपने देखा ना minus L D I by D T होगा। तो अगर किसी में एल आप बढ़ा दोगे तो बैक ईएमएफ बढ़ जाएगा। तो इसीलिए क्या होता है, आपसे कभी कभी सवाल भी पूछा जाता है कि मान लीजिए ये मैं ऐसे बनाऊं, ये कई बार पूछा गया है, तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। ये एक बल्ब है और ये एक बैटरी लगी हुई है। अब बच्चों क्या होता है, कहते क्या है कि इसको ऑन करेंगे तो बल्ब जलेगा। अब ये बल्ब जल रहा था, अब यहां पर हमने सॉफ्ट आयरन का एक टुकड़ा, सॉफ्ट आयरन इसके अंदर डाल दिया। अब ये बताओ बल्ब में क्या होगा, और तेज जलेगा, धीरे जलेगा, बंद हो जाएगा। तो कई बच्चे गलती कर देते हैं इसमें, ये जैसे ही सॉफ्ट आयरन इसके अंदर घुसेड़ेंगे ये धीमा जलने लगेगा, फेंटली जलेगा, फेंट हो जाएगा, धीमा जलेगा, मतलब समझ में आ रही होगी बात। पहले तेज जल रहा था, अब धीरे जलेगा। क्यों ऐसा होता है? जैसे ही सॉफ्ट आयरन डालेंगे इसके अंदर, परमिबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस से म्यू बढ़ गया, म्यू बढ़ गया तो एल बढ़ गया, एल बढ़ गया तो ई बढ़ गया, ई क्या है, बैक ईएमएफ। तो जो ईएमएफ इधर था उसका अपोजिट वाला बढ़ गया, तो जाने वाला घट गया। भाई इधर जा रहा है पाँच, अपोजिट था एक, अब इधर जा रहा है चार, अपोजिट हो गया तीन, तो पहले से डिम हो गया मामला, तो बल्ब धीरे जलने लगता है। और जब इसको बाहर निकाल लेंगे तो फिर से तेज चकाचक। <laughs> तो ये सब लॉजिकल है। आप मजा, मजा आने लगे। अगर भाई जैसे मैं सरलता के साथ खुद समझता हूं, और जब तक मुझे सरलता नहीं समझ में आती तब तक मैं एक किताब की जगह दस किताब पढ़ सकता हूं। मुझे झक चढ़ी रहती कि ये सरल होना चाहिए, और सरल है, बस कभी-कभी कुछ राइटर किताब के ऐसे होते हैं जो क्लिष्ट लिख देते हैं। तो एनीवे, खैर वो तो अलग की बात है। जैसे ही आपको ये बातें समझ में आएंगी आपको मजा आने लगेगा। अब देखिए मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको हंड्रेड परसेंट विश्वास से बता रहा हूं, अगर मेरी बात फोकस करके आप सुन रहे हैं तो आपको सौ परसेंट समझ में आ रहा होगा। इसी बात पे लाइक ठोको। <laughs> चलिए आप मर्जी आए तो ठोको, अच्छा लगे तो ठोको, कहने से क्या होगा। खैर एक कदम और आगे चलते हैं।
अच्छा भाई, phenomena associated with self inductance. अब कुछ फिनोमिना है सेल्फ इंडक्टेंस की, उसकी बात कर लेते हैं, जैसे स्पार्कलिंग, स्पार्किंग। आपने कई बार ऐसा महसूस किया होगा कि जब बिजली का स्विच, मतलब बल्ब बल्ब का स्विच आप ऑन करते हो या ऑफ करते हो तो उसमें चिंगारी निकलती है, बड़ा कॉमन है ये। ये आपने देखा होगा, मेरे यहां भी निकलती है, आपके यहां भी निकलती होगी। कभी कभी ऑन करो एकदम चिंगारी निकल, डर लगता है आग न लग जाएगी। वो कहानी सेल्फ इंडक्टेंस की है। जैसे ही आप ऑफ करते हैं एकदम से, क्योंकि दो टर्मिनल्स होते हैं उनके बीच में एकदम से आपने क्या किया, करंट का फ्लो बंद किया, तो जो बैक इंड्यूस्ड ईएमएफ है, बैक ईएमएफ है, वो एकदम से बहुत ज्यादा बन जाता है। उसको उसी डायरेक्शन में, भाई जो चीज घट रही है उसको घटने नहीं देगा, ज्यादा बन जाता है और वहां पे स्पार्किंग आपको दिखती है एकदम से बहुत, क्योंकि तड़ से बंद करते हो तो बहुत ज्यादा वैल्यू ई की बन जाती है, उससे स्पार्किंग हो जाती है। आप समझ पा रहे होंगे, इतना ज्यादा बनता है कि हवा में, हवा, अब ज्यादा डिटेल समझाएंगे तो लंबा हो जाएगा, कि जो एयर मॉलिक्यूल्स जो रहते हैं उनका भी ब्रेक इवन होता है ना। आपने इसी वन शॉट में चैप्टर नंबर 2 में कैपेसिटर में मैंने समझाया था, तो आप वहां देख सकते हैं वो ब्रेक इवन अचीव होता है, ब्रेक डाउन वोल्टेज या ब्रेक डाउन इलेक्ट्रिक फील्ड, और वो एयर में ही स्पार्किंग करा देता है, एयर मॉलिक्यूल्स को डिसइंटीग्रेट कर देता है या उसको लीकेज ऑफ चार्ज कर देता है। खैर इतनी गहराई से समझ पाए समझे, वरना आप समझ गए होंगे। दूसरी बात करते हैं non inductive winding. Non inductive winding में क्या है, देखिए इस तरह की वाइंडिंग की जाती है, ये इसकी चर्चा कर रहे हैं। इसमें एक बार देखिए ऐसे इसको एक बार घुमा के ले जाते हैं, फिर दूसरी बार अपोजिट डायरेक्शन में घुमा के ले जाते हैं, जिससे एक करंट अगर इधर फ्लो कर रही है तो दूसरी इसकी अपोजिट हो, तो एक दूसरे में जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो खत्म हो जाए। एक में बैक ईएमएफ बन रहा उधर तो दूसरे में बन रहा इधर, दोनों ने एक दूसरे को लगभग किल कर दिया। जीरो तो नहीं होता किलिंग में, लेकिन काफी हद तक खत्म कर देते हैं एक दूसरे को। तो ये इस तरह की नॉन इंडक्टिव वाइंडिंग की जाती है, जो आप यूज करते हैं ना अपने लैब में, आ, क्या बोलते हैं उसको, बॉक्स, रियोस्टेट बॉक्स कह लीजिए, रेजिस्टेंस बॉक्स, जो की आप निकालते हैं तो वो अप्लाई, जैसे ही इसको लगा देंगे ये यहाँ पे रेजिस्टेंस एप्लीकेबल हो जाएगा। तो ये इसी तरीके से बनाए जाते हैं कि जो रेजिस्टेंस हो वो प्रॉपर उतना ही रहे जितने की की आप डालने वाले हैं उसमें। बात समझ में आई होगी आपको। रेजिस्टेंस बॉक्स जो होता है उसमें ऐसी वायरिंग होती है। खैर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग में भी कहानी वही है कि मान लीजिए कोई मार्कर या पॉइंटर है, अगर यहां पर बैक ईएमएफ नहीं बने तो ये जब रीडिंग देने के लिए यहां पहुंचेगा ना तो ऐसे हिलता है। तो इसमें दो फिनोमिना काम आता है, एक तो एडी करंट जो कोर्स में नहीं है, और दूसरा ये जो बता रहे हैं यहां पर ये तड़ से रुक जाए, मतलब जाते ही खटाक से रुके, नहीं होगा तो क्या करेगा, बैक ईएमएफ नहीं बनेगा तो ऐसे रुकेगा धीरे हिल डुल के, तो आपको रुक, इंतजार करना पड़ेगा, रुको तो नोट करे रीडिंग। तो ये बैक ईएमएफ क्या करता है, उसको खटाक से नोट कर देता है, तो ये डैम्पिंग वाली चीज हो जाती है। और दूसरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग में क्या होता है, एक तो ये बात है, दूसरी बात क्या होती है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में ड्यू टू this damping आपकी एनर्जी भी लॉस होती है। भाई एक एम्पलीट्यूड है और उस एम्पलीट्यूड में आपका ये बैक ईएमएफ बन रहा है तो लूज करता रहता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग हो जाती है। जो आपको वेव फॉर्म में अपने जो पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में इस तरह का वेव नेचर आता है। ये जा रहा है तो ये देखिए छोटा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा, छोटा होता जाएगा, ये कहानी भी। खैर चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब दूसरा आता है म्यूचुअल इंडक्शन। अब बड़े आराम से इसको समझ सकते हैं। जो घटना खुद में घट रही थी <laughs> इसका खाने वाला एग्जाम्पल दे दे। क्या होता है कि दो आदमी भूखे हैं, हे भगवान कैसे कैसे एग्जाम्पल्स। तो वो अब वो एक को खाना मिला, वो दूसरे के सामने पूड़ियां धजेड़ रहा है, आहा क्या खीर बढ़िया है पूड़ी की दावत में। तो दूसरा जिसको खाना नहीं मिला है उसके ऊपर असर होने लगेगा ना, लार चूना शुरू कर देगा, अरे मुझे दे दो, अरे मुझे दे दो खाना, है कि नहीं कुछ। उसको आप कुछ नहीं कर रहे हैं, ना मार रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं, लेकिन वो लार वार टपकाना शुरू कर देगा। कभी कभी देखिए क्या होता है, मजाक मुझे याद आ गया कि जैसे कोई नींबू वीबू के रस की बात कर दे, खट्टे अचार की, तो अपने दांत में सुन के ही खट्टापन आ जाता है। मेरे तो आ जाता है, उम्मीद है आपके भी आ जाता होगा, कमेंट करके बताइएगा। आप समझ पा रहे हैं? जैसे मान लीजिए नींबू का अचार, अब नींबू का अचार हमें मालूम खट्टा होता तो जैसे ही दिखेगा अपने को, या दिखना छोड़िए कोई बोली दे तो हम इमेजिन करते हैं एकदम अजीब से दांत लगते हैं कि अजीब हो रहे हैं। अगर आपके अंदर थोड़ी सी सेंसिटिवनेस है तो, खैर अपने को तो लगता है इसलिए मुझे बताया, शायद आपको भी लगता हो, बताइएगा। है ना? तो ये म्यूचुअल इंडक्टेंस में दो कॉयल आ जाते हैं, एक में हम चेंज करते हैं दूसरे में अपने आप चेंज होता है। यही बात इसके अंदर लिखी है, the phenomena of production of induced EMF in one coil due to the change of current in the neighbouring coil is called mutual induction. यहां पे देखिए फोटो देखिए, ये मान लीजिए प्राइमरी कॉइल है, पी लिखा है ये, ये सेकेंडरी, इसके अंदर कोई सर्किट नहीं लगा, केवल गैल्वेनोमीटर लगाया है जांचने के लिए कि इसके अंदर करंट फ्लो हुई, हुई है कि नहीं और कितनी छोटी मोटी करंट गई है। और इसके अंदर जैसे ही आप टैप करेंगे, सर्किट को क्लोज करेंगे, आप देखेंगे इसके अंदर करंट फ्लो होगी। इस वजह से इसके अंदर बाजू वाले में क्या होगा, एक इंडक्शन पैदा हो जाएगा और वो होगा म्यूचुअल इंडक्शन। लिखा है ना, change of the current in the neighbouring coil. इसमें आपको करंट में चेंज मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फ्लक्स जो लिंक्ड है वो बदला है, करंट बनी और जितना बदला उसकी वजह से ये पैदा हो जाएगा सेकेंडरी कॉइल में। आगे चलते हैं, ये कितना होता है देखिए घटना। At any instant the magnetic flux linked with the secondary coil is proportional to the current in the primary coil. दूसरे में, दूसरी कॉइल में जो फ्लक्स है, करंट है, वो इस पे डिपेंड करती है, वो फ्लक्स उसमें एसोसिएटेड फ्लक्स इस पे डिपेंड करता है कि पहले वाले में कितनी करंट है, current in the primary coil. आप समझ गए होंगे, ये प्राइमरी कॉइल, ये सेकेंडरी कॉइल, ये पी, ये एस। तो इसके अंदर फ्लक्स जो लिंक्ड हो रहा है वो इस पे डिपेंड करेगा इसके अंदर करंट कितनी है। तो आप क्या लिख देंगे, phi is proportional to I, जितना ज्यादा आई उतना ज्यादा फाई, <laughs> हाई फाई। समझ में आ रही होगी बात। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से कहीं पर कॉमा लगाना चाहिए था, यहाँ phi is proportional to I। अब फिर एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आ गया, इस बार m, क्योंकि दो कॉइल की कहानी है तो म्यूचुअल इंडक्शन की कहानी है, तो फॉर्मूला बन जाता है जो basic, phi is equal to M I. और m क्या है, कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, यहां पर लिखा है m is a constant, it is called coefficient of mutual inductance. तो ये m की वैल्यू है, वहां पे सेल्फ इंडक्टेंस वाली चर्चा थी L के लिए। अब यहीं पर हम जाने d phi by D T कर दोगे तो ईएमएफ मिल जाएगा, तो एक फॉर्मूला और बन गया E is equal to minus D I upon D T. तो ये दो फॉर्मूले आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट है in case of mutual inductance. Mutual inductance जब भी होगा दो कॉइल चाहिए, म्यूचुअल है ना, वर्ड ही बता रहा है। और म्यूचुअल इंडक्टेंस की जो यूनिट होती है वो भी हेनरी है, तो henry is the unit of mutual inductance, और सेल्फ इंडक्टेंस की भी यूनिट हेनरी ही थी, तो दोनों की यूनिट में कोई बदलाव नहीं है। अब देखिए यहां पर, अच्छा इक्वेशन से m की वैल्यू निकालोगे तो E upon D Y by D T कर सकते हो, ये सारी वैल्यू वन कर दो, m के बराबर ई एम एफ हो जाएगा। यानी rate of change of current अगर वन कर दें हम तो जो ईएमएफ होगा वो म्यूचुअल इंडक्टेंस के बराबर होगा। ये एक डेफिनेशन टाइप लिखी है, ये आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई भी खास समझाने वाली बात नहीं है। अब देखिए यहां पर अगली बात कि दो लॉन्ग सोलेनॉइड के लिए क्या होता है, तो लॉन्ग सोलेनॉइड में एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, बाकी तो आप, आप बुद्धिमान हैं, कि जैसे कि पहली कॉइल ये है, आपको ऐसे बना दे क्या, ये एक कॉइल है देखिए जिसे हम बोल रहे हैं प्राइमरी कॉइल, और करंट इसमें फ्लो कराएंगे I one, P लिख देता हूं, है ना, बात समझ में आई। और ये लेंथ लेते हैं कुछ एल। अब आसानी के लिए हम लोग जो सेकेंडरी कॉइल लेते हैं उसका भी लेंथ एल लेते हैं, अलग ले सकते हैं, लेकिन जैसे ही अलग लेंगे हमारे कोर से बाहर हो जाएगा वो, ठीक। तो इसलिए सरलता के लिए जो सेकेंडरी कॉइल है उसको भी एल ले लेंगे, लेकिन एरिया डिफरेंट लेंगे। तो मान लीजिए ये हमने एक दूसरी कॉइल लगाई जो पूरी तरीके से ऐसे इसके अंदर पहले वाली है, this is secondary coil जो लगी हुई है, तो इसका length also also same but the area is different. इस वाले का पहले वाले के एरिया को A1 कह देते हैं, इस वाले एरिया को A2 कह देते हैं, ठीक। अब ये जो अब ये जो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस आता है ना, ये m is equal to आएगा mu naught N one N two A upon L. ये जो A है ना, ये A कौन सा होता है? कॉमन एरिया दोनों में। तो इसमें कॉमन एरिया कौन सा? A1, बड़ा वाला नहीं लेना है, मतलब समझ रहे हो मेरी बात, ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। A is the common area जहां पे फ्लक्स का लिंकेज है। तो यहां कहीं लिखा नहीं लिखा मुझे नहीं मालूम, आपको समझा दिया। तो इस दोनों केस में हमें A1 लेना है, A2 नहीं लेना, A2 बड़ा है। तो A1 A2 में जो कॉमन एरिया होगा, छोटा वाला ही कॉमन में जाएगा, पूरी तरह लिंकेज में वही एरिया लेते हैं, ठीक। तो ये A क्या है? Common area. Mu naught, कभी गलती से A2 मत लेना, इसलिए थोड़ा जोर दिया है इस पे। Mu naught N one N two number of turns हैं, इसका number of turn N one हो गया, इसका number of turn N two हो गया। लेंथ दोनों की सेम थी इसलिए किसी की मानो L बराबर L। A है कॉमन एरिया जो मैंने चर्चा की आपसे, और इसी को आप अगर लिखना चाहें तो L L से डिवाइड कर देंगे तो N upon L N one होता है, N two upon L N two होता है, एक L कम था तो ऊपर मल्टीप्लाई किया A L आ गया। तो mu naught N one N two A L, N one N two क्या है? Number of turn per unit length. और ये अगर एरिया को पाई आर वन स्क्वायर कह दो, देखिए आर वन आ गया, क्योंकि एरिया हम लोग कॉमन एरिया ले रहे हैं जो कि ए वन है, तो mu naught N one N two pi R one square L. ये फॉर्मूला याद रखना है, इस पे सवाल ववाल आते हैं और आप निश्चित तौर पे कर लेंगे, कोई इसमें परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, आइए। अब देखिए लिखा है factors on which mutual inductance depends, ये पूछा पूछा जाता है इसलिए आपको पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे फॉर्मूला हम ये लिख लेते हैं पहले तो, जिस फॉर्मूले को पीछे हमने देखा था mu naught N one N two और पाई आर वन स्क्वायर या एरिया अपॉन एल, ये यहां पर एरिया भी लिखा जा सकता है, ये एरिया भी है, इसको पाई आर वन स्क्वायर लिख दिया है। तो number of turns M is proportional to N one N two, ये देखिए एन वन एन टू है, M is proportional to N one N two, बिल्कुल ठीक। यानी बढ़ाएंगे अगर एन वन एन टू का मल्टीप्लीकेशन ज्यादा है तो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस ज्यादा हो जाएगा। Common area of the cross section, अगर ये जो कॉमन एरिया था अगर वो ज्यादा होता है तो कोफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन ज्यादा होगा। इतना सरल है।
रिलेटिव सेपरेशन, दोनों में कितना सेपरेशन है। सेपरेशन कैसे हो सकता है, ऐसे देखिए, मान लीजिए एक कॉइल ऐसे है, पहले वाले में तो पूरी चढ़ा दी थी, मान लीजिए यहां पर दूसरी ऐसे रख दी हमने, तो देयर इज ए सेपरेशन, इन दोनों में सेपरेशन हो गया ना, ये देखिए जगह खाली है। तो अगर रिलेटिव सेपरेशन ज्यादा है तो भाई कम हो जाएगा M, M will reduce, separation ज्यादा, एम कम। Relative orientation of two coils, orientation का मतलब क्या है कि मान लीजिए एक कॉइल ऐसी है तो दूसरी कॉइल कैसी है, ऐसी भी तो हो सकती है, दोनों में 90 डिग्री एंगल बन रहा है, इस समय फ्लक्स का कोई एसोसिएशन ही नहीं आएगा। इसको ये भी बोलते हैं, इसका एक टर्म होता है कोफिशिएंट ऑफ कपलिंग, वो भी एक स्लाइड में डाला है कि दो कॉइल्स किस तरीके से एक दूसरे से लिंक्ड हैं। पहली वाली जो, जो डाली थी, जो फोटो दिखाई थी आपको, ये, ये यहां पे कोफिशिएंट ऑफ कपलिंग के होता है, वैल्यू 1 होती है, यानी मैक्सिमम जितना फ्लक्स है उतना दूसरे में एसोसिएटेड है। और इसके अलावा कुछ ओरिएंटेशन बदलेंगे, जैसे, जैसे मैंने यहां बताया तो फ्लक्स लिंक कितना है, 0। अब कोई ऐसे भी हो सकता है कि ऐसे एक है और एक मान लीजिए तिरछी है, आपके ऐसे आएगा नहीं हम समझाने के लिए, तो फ्लक्स में फर्क पड़ जाएगा ना, कोफिशिएंट ऑफ कपलिंग बदल जाएगी। के, के की वैल्यू 1 से 0 के बीच में रहती है, 0 मतलब कोई एसोसिएशन ऑफ फ्लक्स नहीं, और 1 का मतलब पूरी तरह फ्लक्स है, इसमें कुछ उसके बीच वैल्यू आ जाएगी। तो ये ओरिएंटेशन का ये मतलब हो गया। Permeability of the core material, अब अंदर जो मटेरियल डाल रहे हैं, यहां म्यू नॉट था, सॉफ्ट आयरन डाला तो म्यू बन गया, उससे वैल्यू बढ़ जाएगी या घट जाएगी, जैसा घटेगी तो है नहीं क्योंकि वैक्यूम के अलावा क्या डालेंगे, बढ़ जाएगी एम की वैल्यू, है ना। तो इस तरीके से ये बात आप समझ पाए। अब ये देखिए कोफिशिएंट ऑफ कपलिंग की मैं जिक्र कर रहा था, जिससे बात पकड़ने में आपको आसानी हो। तो ये देखिए सेकंड केस है जहां पर कोफिशिएंट ऑफ कपलिंग शून्य हो जाएगी, इस केस में जीरो, और इस केस में के इज इक्वल टू 1 होगी। तो अगर एल वन एल टू दोनों का सेल्फ इंडक्टेंस है तो K is equal to mutual inductance upon under root L one L two, ये एक फॉर्मूला होता है, छोटा सा फॉर्मूला, ध्यान रख लीजिए। और मैंने बताया के की वैल्यू 0 और 1 के बीच रहती है, और बाकी बातें आप समझ गए हैं। के इज इक्वल टू 0 होगी तो एम बराबर 0 आ जाएगा। के 0 होने का मतलब क्या है कि ऐसी सिचुएशन है, तो इसमें कोई म्यूचुअल इंडक्टेंस आपको नहीं मिलेगा। चलिए आगे की चर्चा कर लेते हैं, मेरे ख्याल से एक क्वेश्चन होगा। ये देखिए, इसको इस न्यूमेरिकल को लगाते बहुत आसान है। और ये देखिए, what is the self inductance of a coil, L पूछ रहा है।
In which magnetic flux of 40 milli weber is produced. Phi लिखे हैं और 40 मिली वेबर है, तो इसको हम लोग वेबर में कन्वर्ट कर लेते हैं, 10 की पावर माइनस थ्री वेबर। अच्छा, is produce one two ampere current, I की वैल्यू दे रखी है 2 एम्पियर। बहुत ही हल्का सवाल, हम ये जानते हैं कि जो एल की वैल्यू होती है वो क्या, फाई जो होता है वो होता है एल आई के बराबर, हमने अभी समझा सीखा है। एल निकालने को बोला है इसने, तो हो गया फाई अपॉन आई। फाई कितना है, 40 इंटू टेन की power minus three upon two, solve करोगे तो आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस टू हेनरी। ये आंसर आ गया। मैं किनारे हो जाता हूं, नोट कर लीजिए, बहुत सरल सवाल है और ऐसे सवाल एग्जाम में आए तो एकदम फोड़ डालिएगा। <laughs> आगे चलते हैं अगले सवाल पर। एक सवाल और आपके लिए लिखा है कि if a rate of change of current of 4 ampere per second, rate of change of current यानी D I upon D T, 4 ampere per second induces an EMF of 20 millivolt. Back EMF या जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसकी वैल्यू कितनी है, 20 मिली वोल्ट, मतलब मिली को चेंज कर दो 10 की पावर माइनस थ्री वोल्ट, ठीक है। What is the self inductance of the solenoid? Self inductance निकालना है, हमें फॉर्मूला मालूम है, एल मैग्नीट्यूड केवल न्यूमेरिक वैल्यू ले रहे हैं, D I upon D T, और एल निकालना है तो ये E upon D I upon D T, क्या इसमें जाता है, ई की वैल्यू हो गई 20 इंटू टेन की power minus three, D I by D T दे रखा है 4, पांच चौक बीस यानी फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री हेनरी, या कह सकते हैं 5 मिली हेनरी। आंसर आ गया। देखिए ऐसे सवाल आएंगे तो गलत क्यों करोगे भाई, बहुत सरल है, नोट कर लीजिए। मैं हट जाता हूं सामने से, स्क्रीनशॉट या, अ, पॉज वॉज जो भी आप करना कराना चाहते हैं। खैर अगला एक सवाल लेते हैं बेटा, अब तक तो नोट कर ही लिया होगा। फिर है an EMF of 0.5 volt, एक ईएमएफ 0.5 वोल्ट है तो ई की वैल्यू कितनी रखी है, 0.5 volt, is developed in the secondary coil when current in primary coil changes from 5 ampere to 2 ampere. Current बदल रही है 5 एम्पियर से 2 एम्पियर, तो डेल्टा आई क्या हुआ, डी आई क्या हुआ, मतलब चेंज इन करंट, तो चेंज इन करंट हो गया 2 माइनस फाइव माइनस तीन एम्पियर।
पाँच से दो एम्पियर जा रही है तो दो माइनस पांच हो गया। In thirty, in three hundred milli second D T की वैल्यू कितनी है, तीन सौ मिली सेकेंड, मतलब थ्री हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री सेकेंड ये दे रखा है। कैलकुलेट द म्यूचुअल इंडक्टेंस, अरे भाई प्यार से हो गया। म्यूचुअल इंडक्टेंस क्या होता है, E is equal to minus M D I by D T, और एम निकालना है हमको, तो वैल्यू रख दीजिए यहां पर जीरो पॉइंट फाइव, ई की वैल्यू माइनस एम हमें पता नहीं, D I by D T कितना हो गया माइनस तीन अपॉन थ्री हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। अब यहां से आप एम कैलकुलेट करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव हेनरी आ जाएगा। This is your answer. हट जाता हूं, नोट कर लीजिए आप। तो ये नोट डाउन आपने कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट या जो भी प्रोसेस आप पसंद करते हैं। इस तरीके से पूरा चैप्टर देखिए हो जाता है। जैसा मैं याद दिला दूं कि ये वन शॉट अरविंद सर का वन शॉट और उससे डिफरेंट है, क्योंकि सभी टॉपिक्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कवर्ड हैं। जिस बच्चे को नहीं भी आता होगा वो अगर ये वन शॉट देखेगा तो वो काफी कॉन्फिडेंस या उसको काफी आ जाएगा। पढ़ाई के दौरान कोई फालतू टॉक या कोई फर्जी टॉक्स नहीं की गई है, प्योर टीचिंग करने की कोशिश की गई है। अगर इसका प्रेजेंटेशन आप चाहते हैं तो Arvind Academy का टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो वन शॉट इसके पहले के हैं उसका भी लिंक मिल जाएगा आपको, वो भी देख सकते हैं। और इसका प्रेजेंटेशन के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां आपको मिल जाया करेगा। और एक Arvind Academy app भी है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अपनी पढ़ाई को और बेहतर करने के लिए, मार्क्स और लाने के लिए आप यहाँ पे कोर्सेज देख सकते हैं और यहाँ फ्री नोट्स वगैरह भी अवेलेबल हैं, देख के आप अपना काम कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। उम्मीद है ये One shot video पसंद आया होगा। लाइक और शेयर जरूर कीजिए, Arvind Academy को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, bye.